अरे क्या करी हो तुम हाँ बैन ये देख रही हूँ आज तू भी देख ले क्या सच में मुझे तो पता ही नी था अरे भाई मैं भी देखू जरा क्या हगा है उसने जबी मैं कहूं थोड़ी सी स्मेल आ रहे थी हम अच्छा सही कहा बिल्कुल तुमने तुम अरे बापरे गमो वी तुमें को नौभी ख्लास से पड़ HOW कि मुझे तो पता ही नहीं था तुमें भी नहीं पता था अच्छा इस वीडियो के माद्यम से बता चला तुमें बहुत सारे चीजें है है जो गंवों की यह बता रहा है तो हमें तो पता ही नहीं ता और नहीं तो क्या हाँ देखू ना कितनी सच्चा ही बोल रहा है तो मैं नहीं पता है चलो चलो आ जाओ मिल के देखते हैं क्या मजग दिया इसने जल्दी से हौँ, हाई दया, देख देख, तुम्हीं नहीं पता, अपनी बीवी के बारे में बोल रहा है, ऐसे बोलता है यह तो, और नहीं तो क्या, बोल रहा है यह तो, कि वो नौवी तक ही पड़ी है, उसको इतनी ज़ाधा पढ़ाई, जो इसने कराई है न, खुद नहीं कराई है, पता हां बता इतनी पड़ी लिखी न वह इन्हों है नहीं बताया सको saor enact इसको उसको और इन्होंने अपने माबाप से ओक्षेया को यह रहें लड़ाई लड़ाई करके ना गमों सच्चाई जाननी है तुम्हें चलो आज मैं सच्चाई से वाकिफ कराते हूं तुम्हें तो सुनो भाई जितनी भी यह कॉमेडी हुई आपको पसंद आई अगर आई है पसंद तो लाइक कर दो दम के और इस वीडियो को शेर मार दो शेर इसले मार दो क्योंकि जैसे जैसे इनकी एक्टिविटी बढ़ेगी न तो उसी तरीके से हमारे रियक्षन आएगे निकलके तो थोड़ा सा मुझे किसी ने बोला चेंज करके काम करोगे तो बहुत अच्छा लगेगा और आप सबको मेरा ही चेंज बहुत जादा पसंद सब्सक्राइब करती हूं और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो चलती लाइकन शेयर कीजिएगा कोई भी कोशनों कमेंट श्रिक्शन में देना मत भूलिएगा तो सच्छा ही क्या है वो मैं आपको बताती हूं इसने जितनी भी बाते इसमें बोली है ना सारी जूट है हां ये कह सकते हैं इतना मान सकते हैं कि पती की पर्मिशन के विगयर कोई काम नहीं हो सकता पर अगर पती पर्मिशन दे तो औरत सब कुछ कर सकती है एक औरत को अगर तुम बंधियां मजदूर की तरह रखोगे पूरा दिन घर का का काम बाहर का काम फिर अपना स्कूल देखना बच्चों को देखना घर में खाना करना सब चीजे एक औरत ही मैनेज करें पती पत्नी का जो जोड़ा होता है ना वो दोनों के लिए होता है अगर कुछ गलत तुम कर रहे हो एक सेकेंड मैं से सही कर लूँ अगर तुम कुछ ग कहीं जाने दो और उसके पियर वाले आते हैं तो तुम्हें बहुत जदा खड़ते हैं ऐसा क्यूं एक और एक लड़की जब पैदा होती है तब से लेकि जब वो जवान होती है तब तक उसकी माबाप उसे अपने साथ रखते हैं और उनका एकी सपना रहता है कि अपने जगा से वो निकली है बतला का महण जब आप पूरे दिन एकी चीज को बाराभाँ रिपीट करोंगे बारभाँ और मसार रिपीट करोंगे तो हूं हंड्रेड परसंत हो ही जाती है इसी चीजस को अगर रोज Rapid बो llega बो chega तो फरक दिखाता है अपना आसर दिखाती है वही की अब देखो गमों वहां से निकलते ही उसके साथ कितना चेंज आया है उसके काम में भी अब वो अपनी पूरा हड़वर कर रही है अपनी मेहनत दे रही है अपने काम को और वो काम कर जो रिजल्ट है वो आप और हम सब देख पा रहे हैं वहां पर वो वो चीचे नहीं उसका रीजन यह है क्योंकि उस चीज को एक्स्ट्रेप भी नहीं करने देते कोई उसको उस मुकाम तक आने ही नहीं देता कोई तो वह आप देखी रहे हैं किस तरीके से टांग के चाही हो रही है तो उसके लिए मैं क्या बोलूँ बबै लव्यल थैंक्स वरोजी